ये बहुत ही प्रेरणादायक श्लोक है श्रीमद् भागवतम से, और आज की थीम है, ये बहुत ज़्यादा प्रेरणादायक है, एक्चुअली बहुत ज़्यादा प्रेरणादायक है। थीम है सूर्य सबको मार रहा है, केवल एक व्यक्ति को छोड़कर, तो वह कौन है? आयुर्हरति वै पुंसाम उद्यन अस्तम च यन्नसौ तस्य ऋते यत्क्षणो नीत उत्तम श्लोक वार्तया। श्रीमद् भागवतम दूसरा स्कंद तीसरा अध्याय सत्रहवां श्लोक। आयुर्हरति वै पुंसाम, निश्चित रूप से आयु हर रहा, आयु हर रहा है किनकी? सभी, सभी की, सभी इंसानों के, सभी की, सभी जीवों की आयु को निश्चित रूप से हर रहा है। कैसे? उद्यन उदित होते हुए, अस्तम अस्त होते हुए, यन असौ, असौ ये सूर्य, ये सूर्य देख रहे हैं ना, ऐसे करके शौनक ऋषि बता रहे हैं सूत गोस्वामी को, देखिए ये देख रहे हैं ना, सूर्य जो है उदित हो रहा है और अस्त हो रहा है, केवल लोगों की आयु को काट रहा है, केवल आयु को काट रहा है। काफी इंटरेस्टिंग है, केवल आयु काट रहा है। बर्थडे अगर किसी का है तो वह एक दिन और मृत्यु के पास चला गया है, समझ रहे हैं। लेकिन तस्य, उस व्यक्ति के, ऋते, उस व्यक्ति को छोड़ करके, यत क्षणावनीता, जिसका एक क्षण, एक क्षण भी नीत मतलब लेके आया है, नीत मतलब लेके आया है, क्या लेके आया है? उत्तम श्लोक वार्तया, उत्तम श्लोक की वार्ता को उसका क्षण लेके आया, मतलब एक क्षण भी जिसने भगवान की वार्ता में लगाया है, उत्तम श्लोक मतलब भगवान श्री कृष्ण या भगवान का नाम उच्चारण करने में लगाया, वो एक ही बात है, भगवान की भक्ति में लगाया, उसको छोड़ के सबकी आयु को काट रहा है। काफी इंटरेस्टिंग श्लोक है। और इसमें श्रीला विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी को कोट करते हुए प्रभुपाद जी कहते हैं कि देखिए, कोई व्यक्ति बिल्कुल अयोग्य है, उसको आप एक रुपए देंगे तो अगले जन्म में एक रुपए वापस आएगा। अर्ध ब्राह्मण है तो दुगना वापस आएगा, अच्छा ब्राह्मण है, सुयोग्य ब्राह्मण है तो सौ गुना आना हजार गुना वापस आएगा। और किसी भक्त को अपना दान देते हैं धन का तो अनंत रूप से वापस आएगा। तो अब ये समझिए, वहां पे लिखा है वेद पारग ब्राह्मण, जो वेद के सार को समझ गया है, तो वहां कह रहे हैं कि देखिए जिस प्रकार से धन देंगे तो वापस आएगा ही, ऐसे ही हमारा चौबीस घंटे ये धन है कि नहीं, सबको भगवान भगवान बराबर रूप से देते हैं। तो उस धन को, इस संपत्ति को यदि हम भगवान के भक्तों को देते हैं, कैसे? उनके संग बैठ करके भगवान का नाम जप करके, भगवान की कथा सुन करके, तो वह क्षण किस रूप में वापस आएंगे? अनंत समय के रूप में। अर्थात भगवान के धाम जाने की गारंटी है, एक क्षण के लिए भी भक्तों का संग हुआ है तो। और बहुत सुंदर बात वहां पे बताते हैं प्रभुपाद जी कि देखिए, मान लीजिए एक पेड़ है और उस पेड़ के एक बाग पे भी फल आ गया, तो आप कहेंगे ना कि पेड़ फलीभूत हो गया। तो कह रहे हैं उसी प्रकार से हमारा पूरा जीवन एक पेड़ की तरह मानिए, जीवन के सारे क्षण, और उसमें से एक क्षण भी भगवान की सेवा में लगा दिया तो वह हमारा पेड़ जो है फलीभूत हो गया। तो इसका अर्थ स्वाभाविक सी बात है कि अमित न्याय से जब एक क्षण लगाने का इतना लाभ है तो पूरे जीवन लगाएं और रोज लगाएंगे तो क्यों नहीं भगवान के पास जाएंगे। लेकिन कोई कहेगा अरे भक्त भी तो वृद्ध हो रहा है, भक्त भी को भी तो मृत्यु प्राप्त आ रही है। हाँ जी हाँ, जैसे मैं इस रूम में बैठा हूं और दरवाजा बंद है तो मैं बाहर नहीं निकल सकता हूं, लेकिन अगर दरवाजा खुल गया है तो जैसे जैसे मैं इस दरवाजे के पास जा रहा हूं वैसे वैसे मैं अब मुक्ति की तरफ आगे बढ़ रहा हूं। उसी प्रकार से भगवान श्री कृष्ण के नाम जप करने वाला व्यक्ति, भक्ति करने वाला व्यक्ति मर नहीं रहा है, <laughs> वह, वह अब शाश्वत जीवन की तरफ आगे बढ़ रहा है। तो सभी से निवेदन है कि इस प्रकार से एक संकल्प हमेशा लें कि अगर आप बहुत बीमार नहीं हैं तो ब्रेकफास्ट के पहले अपना सोलह माला जरूर कर लें और अधिक से अधिक समय भगवान श्री कृष्ण के बारे में श्रवण कीर्तन करने में लगाएं। तो इसके द्वारा आप कभी नहीं मरने वाले। ओके, हरे कृष्णा।